जय हिंद दोस्तों welcome back to TubeTALK दोस्तों, जब भी मेरे पास कोई नई ओटीटी अपडेट निकल के आती है, मैं वीडियो के जरिए आपसे उसकी अपडेट शेयर कर लेता हूं और यही करने जा रहा हूं इस वीडियो में, जहां पर कुछ नई ओटीटी अपडेट्स मेरे पास आई हैं जिन्हें जानने के लिए वीडियो को पूरा सुन लेना और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी अपडेट्स मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूं। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू बिना कोई देरी के और सबसे पहले बात कर लेते हैं जी फाइव की एक नई अनाउंसमेंट की, जहां पर दोस्तों एक डायरेक्ट टू ओटीटी रिलीज होने जा रहा है मूवी का, जिसका नाम है काम चालू है। जी हाँ दोस्तों, काम चालू है एक सोशल ड्रामा मैसेजिंग मूवी है जिससे डायरेक्ट ओटीटी प्रीमियर किया जा रहा है जी फाइव के प्लेटफॉर्म पे और आपको इसी हफ्ते नाइनटीन्थ अप्रैल से आपको ये मूवी देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको राजपाल यादव लीड कैरेक्टर में देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपको जो स्टोरी है थोड़ी नॉन कमर्शियल देखने को मिलने वाली है और ऐसी मूवीज मुझे जरूर पसंद आती हैं जिनमें थोड़ा सा भी सोशल मैसेज हो, तो ये मूवी आपको अब डायरेक्टली नाइनटीन्थ अप्रैल को देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों जिन लोगों को टिल्लू स्क्वायर मूवी का इंतजार था उनके लिए एक नई अपडेट निकल के आ रही है, क्योंकि इस मूवी का जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है वो है netflix और यहाँ पर दोस्तों एक नई अपडेट मीडिया हाउसेस की तरफ से निकल के आई है कि इसी महीने की 26 अप्रैल, 26 अप्रैल को दोस्तों रिलीज किया जा सकता है इस मूवी को netflix के प्लेटफॉर्म पे। लेकिन जो अपडेट है वो ये है कि शुरू में इसको सिर्फ साउथ इंडियन लैंग्वेजेस में रिलीज किया जाएगा और 26 अप्रैल के रिलीज के बाद दो हफ्ते के बाद इसका हिंदी डब लैंग्वेज भी इसमें ऐड किया जाएगा। लेकिन इसकी जो लैंग्वेजेस की कंफर्मेशन अभी तक नहीं आई है, लेकिन टिल्लू स्क्वायर के चांसेस जो रिलीज होने के netflix पे वो 26 अप्रैल के बहुत ज्यादा हैं। इसके साथ साथ दोस्तों फैमिली स्टार की एक मूवी फिलहाल सिनेमाज में रिलीज हुई है और मुझे काफी सारे मैसेज आ रहे हैं फैमिली स्टार मूवी को लेकर, तो मैं आपको ये बता दूं कि जो लोग भी मुझसे फैमिली स्टार की, अ, ओटीटी अपडेट मांग रहे हैं, मैं उन्हें बता दूं कि इसके जो ओटीटी राइट्स हैं वो हैं अमेजॉन प्राइम के पास और जो इसकी release date है वो भी ऑलमोस्ट फाइनल हो चुकी है अमेजॉन प्राइम के प्लेटफॉर्म पे। द फैमिली स्टार मूवी को थर्ड मई, तीन मई को रिलीज किया जा सकता है और जब इसे रिलीज किया जाएगा चांसेस ये हैं कि इसे हिंदी में भी रिलीज किया जाएगा, लेकिन अभी तक तो इसकी जो release date है वो है थर्ड ऑफ मे। लैंग्वेजेस जैसे भी रिलीज होने वाला होता है उसके आसपास, अ, अपडेट की जाती हैं, तो वो जब, अ, अपडेट आएगी लैंग्वेजेस की, अ, इसके रिलीज के आसपास, तो वो भी आपको मेरे चैनल पे सुनने को मिल जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों बड़ी न्यूज़ आ रही है उन लोगों के लिए जो godzilla minus one इस मूवी का बहुत ज़्यादा इंतजार कर रहे थे और काफ़ी टाइम से इस पे इसको साइलेंस कर दिया गया था, कोई भी न्यूज़ इससे रिलेटेड नहीं आ रही थी, लेकिन अब अमेजॉन प्राइम वीडियो जापान की तरफ से कंफर्मेशन आ चुकी है कि रिलीज होने जा रही है दोस्तों godzilla minus one. जी हाँ दोस्तों, godzilla minus one movie तीन मई, थर्ड मई, दो हफ्ते के बाद रिलीज होएगी अमेजॉन प्राइम वीडियो जापान पे, यानी कि जापान में जब इसे रिलीज किया जाएगा तो जापान में इसे रिलीज किया जाएगा जापानीज लैंग्वेज में, क्योंकि इसके इंग्लिश पोस्टर को भी रिलीज नहीं किया है, हिंदी तो दूर की बात है, तो हिंदी तो शायद इसकी कभी ना आए, लेकिन इसके इंग्लिश पोस्टर को भी रिलीज नहीं किया है। इसके पोस्टर जो रिलीज किया गया है वो जापानीज पोस्टर रिलीज किया गया है। और जो नई अपडेट आ रही है उसके हिसाब से जहां इसे दोस्तों थर्ड ऑफ मई को अमेजॉन प्राइम वीडियो जापान में रिलीज किया जाएगा, उसके एक हफ्ते के बाद इसको रिलीज किया जा सकता है ब्लू रे और वीओडी में, जहां इसे इंग्लिश में रिलीज किया जाएगा।
लेकिन फ़िलहाल जो सबसे पहली इसकी न्यूज़ है वो ये है अमेजॉन प्राइम वीडियो जापान की तरफ़ से, और इसे इंग्लिश में भी दोस्तों इसी टाइम पे रिलीज़ किया जा सकता है। हिंदी में इसका इंतज़ार अगर कर रहे हो तो शायद आपको ये अभी देखने को ना मिले। इसके अलावा दोस्तों Godzilla Kong the new empire इस मूवी की भी अपडेट निकल कर आ चुकी है। तो जिन लोगों को godzilla minus one movie का इंतज़ार था, उन्हें इंतज़ार है godzilla X Kong का, क्योंकि ये जो एक फ्रेंचाइज है, इस मॉन्स्टर वर्स में बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। और दोस्तों अब यहाँ पर इसका video on demand release date final हो चुका है, जहाँ इसे इंग्लिश लैंग्वेज में तो रिलीज किया ही जाएगा। अपडेट ये है कि हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज किया जाएगा वीडियो ऑन डिमांड पे, यानी रेंटल बेसिस पे। और इसका रिलीज है वो फोर्टीन ऑफ़ मे है। अब अगर ये रेंटल पे रिलीज होती है तो आप तो ऐसे हैं कि आपको रेंटल वेंटल से घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, बस रिलीज होनी चाहिए। तो जो रिलीज है वो अमेजॉन प्राइम वीडियो पे रेंटल बेसिस पे हो जाएगा चौदह मई को, आपको सारे जुगाड़ प्लेटफॉर्म्स मिल जाएगी। और न्यूज़ जो है वो ये है कि हिंदी में भी भाई इसे रिलीज किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक्सपेक्टेड डेट आ चुकी है शैतान मूवी की। शैतान मूवी को मैं कई बार आपके साथ कवर कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी आप में से काफ़ी सारे लोग शैतान मूवी के लिए मुझे मैसेजेस करते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि इसकी थर्ड मई की डेट netflix की ऑलमोस्ट कंफर्म्ड है। 99.9 परसेंट शैतान मूवी तीन मई को netflix पे रिलीज हो जाएगी। मैं 100 परसेंट इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि कभी कभी जो इनका रिलीज है वो किसी ना किसी वजह से रोक दिया जाता है, लेकिन जो इसकी डेट है, जो मीडिया हाउसेज ने भी कंफर्म किया है, लिस्टिंग्स भी आ चुकी हैं। netflix की तरफ से लिस्टिंग नहीं आई, लेकिन बहुत सारी और जगह से आ चुकी है। तो शैतान मूवी आपको भाई लोग देखने को मिलने वाली है तीन मई को। इसके अलावा दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग योद्धा मूवी का भी वेट कर रहे हैं, क्योंकि इस मूवी को काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ मिले थे और इसके साथ साथ सिद्धार्थ मल्होत्रा आपको एक नए कैरेक्टर इसमें नजर आने वाले हैं। तो इसका जो दोस्तों जो डेट है वो ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है, जो होने वाला है छब्बीस अप्रैल, जब इसे रेंटल पे रिलीज किया जाएगा अमेजॉन प्राइम वीडियो पे। पहले इसकी जो डेट थी वो नाइनटीन अप्रैल थी, लेकिन अब कुछ नए मीडिया हाउसेस की माने तो इसको ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को रेंटल बेसिस पे रिलीज किया जा सकता है। हो सकता है इस नाइनटीन अप्रैल को भी आ जाए, लेकिन अब चांस थोड़े से कम है। छब्बीस अप्रैल को ये रेंटल पे रिलीज होगी, वहां पे अमेजॉन प्राइम पे आप रेंटल बेसिस पे इसे देख सकते हैं। और जो इसका release date है विदाउट रेंट सभी यूजर्स के लिए जब ये फ्री में रिलीज होगी वो है टेंथ ऑफ मे, दस मई को इसे रिलीज कर दिया जाएगा बाकी सारे अमेजॉन प्राइम यूजर्स के लिए। तो दोस्तों ये थी कुछ क्विक अपडेट्स जो मैंने आपके साथ शेयर कर लिया जो मेरे पास आई थी। चैनल पे बने रहोगे तो ऐसी और अपडेट्स भी आपके लिए लाता रहूंगा। तो ये था मेरा quick video. Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTALK.